अस्सलाम वालेकुम। Class eighth subject math exercise six point two question number one. प्यारे बच्चों exercise six point two question number one find the square of the following numbers. यानी क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज 6.2 प्यारे बच्चों, जो कि आपके टेक्स्ट बुक पर टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 106 पर है। तो क्वेश्चन नंबर वन जो है, उसका पहला पार्ट है थर्टी टू। क्वेश्चन इसका हमें जो पहला पार्ट है थर्टी टू, इसका हमें स्क्वायर निकालना है, यानी थर्टी टू स्क्वायर किसके बराबर आएगा? तो थर्टी टू स्क्वायर यानी थर्टी टू इंटू थर्टी टू, यानी एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन करने के बगैर हमें इसका इसका सोल्यूशन निकालना है, इसका आंसर निकालना है। हम कैसे निकालेंगे ये, यानी इस तरह आपको नहीं करना है। यानी thirty two into thirty two अगर इसका एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन हम करेंगे तो इस तरह हमें नहीं निकालना है। हमें कैसे करना है, हमें थर्टी टू जैसे थर्टी टू आए, थर्टी टू को हम ब्रेक करेंगे। जैसे थर्टी टू किसके बराबर होता है, thirty plus two, thirty plus two. जिस तरह ट्वेल्व होगा, ट्वेल्व किसके बराबर है, ten plus two, ten plus two हो गए ट्वेल्व। या ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर किसके बराबर है, twenty plus four, twenty plus four. इसी तरह जो थर्टी टू है, थर्टी टू किसके बराबर है, थर्टी प्लस टू हो गया थर्टी टू। जब थर्टी टू को हम स्क्वायर करते हैं, थर्टी टू स्क्वायर किसके बराबर आएगा, तो इसका भी स्क्वायर हम लगाएंगे, thirty plus two, thirty two square is equal to thirty two plus two whole square, यानी थर्टी को भी स्क्वायर, टू को भी स्क्वायर, फोर, यानी thirty two plus two whole square. तो स्क्वायर जब हो आएगा इसका, तो thirty two plus thirty plus two square किसके बराबर आता है, thirty plus two into thirty plus two. जैसे हम लिखते हैं four square, four square, four square किसके बराबर आता है, four into four, four into four. अगर हम लिखेंगे two plus three, two plus three, इसका स्क्वायर करते हैं तो ये दो बार आएगा, यानी two plus three into two plus three, two plus three into two plus three. तो इसका मतलब आया thirty plus two into thirty plus two, thirty plus two. तो हमें क्या करना है, थर्टी से इस थर्टी से इस पूरे को हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं, thirty into thirty plus two, फिर इस प्लस टू से इस थर्टी प्लस टू को मल्टीप्लिकेशन करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, two plus two into thirty plus two. अब क्या है, थर्टी को थर्टी से, Thirty thirties are nine hundred, thirty plus thirty twos are sixty हो गया ये पूरा। इससे हमने किया, थर्टी से हमने किया प्यारे बच्चों। अब क्या है, अब प्लस टू से करना है थर्टी प्लस टू को, two thirties are sixty, two twos are four, यानी हर एक जगह जहाँ प्लस है यहाँ भी प्लस है, यहाँ भी प्लस, तो हमें इसमें कोई प्रॉब्लम यहाँ नहीं है। तो साइन की जहाँ साइन की बात करेंगे तो यहाँ प्लस है, यहाँ भी प्लस प्लस आएगा, यहाँ भी प्लस, यहाँ भी प्लस, फिर भी प्लस आएगा, प्लस प्लस हो गया प्लस। तो जब हमने इसका मल्टीप्लिकेशन किया तो यहाँ आया नाइन हंड्रेड, यहाँ आया sixty plus sixty plus sixty plus four. आप इसको आ, आसान तरीके से हम ऐड कर सकते हैं। इसका ऐड हम जब हमने एडिशन किया इसका, तो हमारा एडिशन जो ऐड आ गया वो आ गया one thousand twenty four, one thousand twenty four. तो इसका मतलब हो गया थर्टी टू स्क्वायर का हमें आंसर निकला वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर, यानी विदाउट एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन हमने किया इसको। तो पार्ट टू जो है वो है thirty five, thirty five question number one का, क्वेश्चन नंबर वन का। तो इसका भी हमें इसी तरह जिस तरह थर्टी टू का हमने किया, थर्टी फाइव जो है सोल्यूशन में लिखेंगे थर्टी फाइव, थर्टी फाइव किसके बराबर आएगा, thirty plus five, thirty plus five, जिस तरह मैंने पहले बताया आपको, मैंने पहले आपको समझाया थर्टी प्लस फाइव, तो थर्टी फाइव स्क्वायर जब स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर करेंगे इसको, थर्टी फाइव स्क्वायर किसके बराबर आएगा, thirty five square is equal to thirty plus five whole square, यानी ये थर्टी को भी स्क्वायर और फाइव को भी स्क्वायर। तो इसका मतलब हो गया thirty plus five square whole square किसके बराबर आएगा, thirty plus five into thirty plus five. तो हमने लिखा thirty plus five into thirty plus five. तो थर्टी से किसको करना है मल्टीप्लिकेशन, पहले थर्टी प्लस फाइव को, थर्टी इंटू थर्टी इस थर्टी से, इससे करेंगे इस पूरे को पहले thirty into thirty plus five, फिर इस फाइव प्लस फाइव से, तो फाइव को थर्टी प्लस फाइव से plus five into thirty plus five. तो इसका मतलब हो गया थर्टी को थर्टी से thirty into thirty plus thirty into five, thirty into five plus plus five into thirty plus five into thirty plus thirty plus five into plus five plus five into five into five. अब क्या है, अब पहले हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे इनको थर्टी और फाइव को, फाइव और थर्टी को, फाइव और फाइव को। थर्टी इंटू थर्टी हो गया nine hundred, thirty into five हो गया one hundred fifty, five into thirty हो गया one hundred fifty, five into five हो गया ट्वेंटी फाइव। तो हमने क्या, हमें क्या हासिल हुआ, Nine hundred plus one hundred fifty plus one hundred fifty plus twenty five. ये नाइन हंड्रेड कहाँ से आया? Thirty into five, thirty. One hundred fifty कहाँ से आया? Thirty into five. One hundred fifty कहाँ से आया? Five hundred, five into thirty. फिर ट्वेंटी फाइव आया, फिर फाइव इंटू फाइव। तो साइन जो है वो बीच में क्या है? प्लस है। जब हमने ऐड किया इसका, एडिशन किया इसका, तो इसका सम किसके बराबर आया? यानी किस किस का? नाइन हंड्रेड का, वन हंड्रेड फिफ्टी का, वन हंड्रेड फिफ्टी का और ट्वेंटी फाइव का, वो आया one thousand two hundred twenty five. इसका मतलब हुआ थर्टी फाइव स्क्वायर किसके बराबर आता है? One thousand two hundred twenty five. तो प्यारे बच्चों, इसमें जो थर्ड पार्ट से लेकर सिक्स्थ पार्ट है, बिल्कुल सेम इसी पैटर्न के साथ आपको इसका सोल्यूशन निकालना है। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट उठाना और अपने नोटबुक पर नोट करना क्वेश्चन नंबर वन का। तो दो पार्ट जो मैंने आपको दिखाए, बाकी पार्ट जो है इसी पैटर्न के साथ, इसी इसके साथ आप खुद करना। तो अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू क्या है? क्वेश्चन नंबर टू है एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट टू का, write a Pythagorean triplet whose one member is triplet, Pythagorean triplet यानी कि तीन मेंबर जो होते हैं, तीन नंबर जो होते हैं। पाइथागोरन ट्रिपलेट और इन द फॉर्म ऑफ, पाइथागोरन किस फॉर्म में होते हैं? एक होता है टू एम, दूसरा होता है एम स्क्वायर माइनस वन, तीसरा होता है M square plus one, M square plus one. लेकिन एम स्क्वायर माइनस वन ये भी इंटीजर होना चाहिए, एम स्क्वायर प्लस वन ये भी इंटीजर होना चाहिए, टू एम ये भी इंटीजर होना चाहिए। तो इसका मतलब हो गया सिक्स पहला नंबर है, एक मेंबर इसमें है, कितने मेंबर होते हैं? तीन। कितने मेंबर? तीन। एक मेंबर है सिक्स। तो आपको एक मेंबर दिया हुआ है तो आपको बोलना बाकी नंबर कौन कौन सा होगा, बाकी मेंबर कौन कौन सा होगा। देखो let two m is equal six, पहला मेंबर किसके बराबर हमने लिया? सिक्स के बराबर। तो हम यहाँ पहले एम का वैल्यू निकालेंगे, एम इज इक्वल टू, ये एम इसका मल्टीप्लाई है तो जब इज इक्वल टू के इस साइड यानी राइट साइड जाएगा तो ये इसको डिवाइड हो जाएगा, तो हो गया six by two, six by m is equal to six by two, two one ज़ार टू, टू थ्री ज़ार सिक्स, तो एम किसके बराबर? थ्री के बराबर। एक मेंबर कौन सा आया, यानी एम का वैल्यू हमने निकाला, मेंबर एक तो सिक्स है, हमने यहाँ एम का वैल्यू निकाला, पहले एम का वैल्यू जब निकालेंगे हम तो वो इंटीजर निकालना चाहिए, तो वो आ गया थ्री, क्या आ गया? थ्री। तो इसका मतलब हो गया अब आसानी के साथ substitute the value of m, substitute the value of m in m square minus one, पहला, दूसरा कौन है? एम स्क्वायर माइनस वन, ये तो टू एम जो है ये हमने सिक्स के बराबर लिया यहाँ। तो अब ये निकालना है हमें, तो हमने लिखा m square minus one, m किसके बराबर आया, थ्री के बराबर। तो हम क्या करते हैं, एम स्क्वायर माइनस वन लिखा हमने, एम की जगह थ्री लिखेंगे स्क्वायर इसका, तो हो गया three square minus one, three square minus one, three square हो गया three into three minus one, इसको हमने ओपन किया, three square three into three, three three are nine minus one, three three are nine minus one. अब सीधी सी बात है, नाइन माइनस वन निकालना है, सब्ट्रैक्शन करना है इसका, सब्ट्रैक्ट करना है, नाइन माइनस माइनस वन हो गया एट, तो एम स्क्वायर माइनस वन किसके बराबर निकला, एट के बराबर, किसके बराबर, एट के बराबर। तो ये एट के बराबर आया। अब ये है, अब ये निकालना है हमें कौन सा, m square plus one, m square plus one हमने लिखा, substitute the value of m, m किसके बराबर है, थ्री के बराबर, तो एम की जगह हम थ्री लिखेंगे, हो गया three square plus one, three into three, three square हो गया, थ्री स्क्वायर किसके बराबर, three into three plus one, one इसी तरह हम लिखेंगे, three three jar nine, three three jar nine plus one हो गया टेन के बराबर। तो ये किसके बराबर आ गया, टेन के बराबर, इसका मतलब हो गया एम स्क्वायर प्लस वन आ गया टेन के बराबर। अब ट्रिपलेट जो हमें बन गया वो है सिक्स एट टेन, यानी टू एम किसके बराबर, ये हो गया टू एम सिक्स के बराबर, ये है एम स्क्वायर माइनस वन, ये है एम स्क्वायर प्लस वन। तो इसका मतलब हो गया ये तीन नंबर जो ये है पाइथागोरियन ट्रिपलेट। अब दूसरे पार्ट पे हम आते हैं, दूसरा पार्ट है फोर्टीन, फोर्टीन का हमें पाइथागोरियन ट्रिपलेट निकालना है। Let two m is equal to fourteen, Pythagorean form के ट्रिपलेट किस फॉर्म में है, टू एम के फॉर्म में, एम स्क्वायर माइनस वन के फॉर्म में, एम स्क्वायर प्लस वन। तो टू एम फोर्टीन के बराबर एम का वैल्यू हम निकालेंगे, m is equal to fourteen by two. कैसे, आपको पता ही है कि जब ये इसका मल्टीप्लिकेशन तो जब ये ट्रांसपोज करेंगे इस साइड तो ये यहाँ तो क्या हो जाता है, ये इसका डिवाइड बन जाता है, टू वन हज़ार टू, टू सेवन हज़ार फोर्टीन, तो एम किसके बराबर, सेवन के बराबर। अब वैल्यू ऑफ एम करेंगे हम substitute m square minus one में, एम की जगह seven, substitute seven square minus one, तो seven into seven minus one, seven seven हज़ार forty nine minus one, forty nine में से वन हो गया फोर्टी एट, तो एक ट्रिपलेट निकला हमें फोर्टी एट, ये किसके बराबर, फोर्टी एट के बराबर, ये किसके बराबर, फोर्टीन के बराबर। तो इसका मतलब हो गया अब है m square plus one, m square plus one, m square plus one, यहाँ एम की जगह सेवन हो गया, सेवन स्क्वायर प्लस वन। इसमें उसमें यही फर्क है कि यहाँ एक माइनस करना है और दूसरे में एक प्लस करना है। तो seven into seven plus one हो गया फोर्टी नाइन प्लस वन हो गया फोर्टी नाइन प्लस वन हो गया फिफ्टी। तो ट्रिपलेट हमें क्या मिला, फोर्टीन फोर्टी एट और फिफ्टी। यह आ गया टू एम, यह आ गया एम स्क्वायर माइनस वन, यह आ गया एम स्क्वायर प्लस वन। ये थे क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज 6.2 के क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू। दो पार्ट इसके खुद करना, तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट उठाना और अपने कॉपी पर नोट करना। तो अगले लेक्चर के लिए अस्सलाम वालेकुम।